हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज का ये लेक्चर हमारे दंगल रिवीजन सीरीज का फोर्थ लेक्चर होने वाला है। और डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम आपको रिवाइज कराने वाले हैं कॉम्प्लेक्स नंबर्स अर्थात समित संख्या। डियर स्टूडेंट्स, आज का ये लेक्चर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस लेक्चर में हम कॉम्प्लेक्स नंबर के उन सभी के सभी क्वेश्चन को आपको सॉल्व कराने वाले हैं जो कभी ना कभी प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, खूब ध्यान से समझिएगा और हर एक क्वेश्चन को समझ करके अपनी नोट्स में जरूर नोट कर लीजिएगा और एग्जाम के पहले उसको रिवाइज करके जाइएगा। डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले हम आपसे कहना चाहेंगे कि फटाफट से एक बार लेक्चर अपने दोस्तों को शेयर कर दिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हम लोगों के साथ जुड़ सकें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस दंगल रिवीजन सीरीज का फायदा उठा सकें। आइए डियर स्टूडेंट्स, आज का ये लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज के इस लेक्चर का कॉम्प्लेक्स नंबर का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स, वो क्वेश्चन बीटी बोर्ड की तरफ से 2008 एंड 2011 में पूछा जा चुका है। सो आपको अंदाजा लग चुका होगा कि यह क्वेश्चन कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए डियर स्टूडेंट, डिस्कस करते हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। मैंने आपको एक रूल सिखाया है कि अगर आपको कोई क्वेश्चन आ रहा होगा तो उसको आप मेरे साथ सॉल्व करेंगे, उसको स्किप नहीं करेंगे। मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपसे बोला कि 10 से 11 का टाइम आप फिक्स कर लीजिए, अप्लाइड मैथ्स का आप रिवीजन कर रहे हैं और मैं कंप्लीट रिवीजन आपको 10 दिन में प्रोवाइड कराने वाला हूं, ये मैंने आपके साथ वादा किया। आइए डियर स्टूडेंट, डिस्कस करते हैं। ये क्वेश्चन हमारा कौन सा है, कह रहा है कि देखिए इसका सोल्यूशन करेंगे डियर स्टूडेंट, ध्यान से समझना। क्वेश्चन है हमारा कि dear student seven plus five iota है अपान में थ्री माइनस टू आयोटा है और इसको dear students A plus I B के फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो क्या किया जाता है, ये डियर स्टूडेंट्स कॉम्प्लेक्स नंबर के डिवीजन में कॉम्प्लेक्स नंबर लिखा हुआ है। जब इस तरीके से कोई क्वेश्चन आता है उसको सॉल्व करने के लिए अब हमेशा इसके डिनोमिनेटर अर्थात जो हर होता है उसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई किया जाता है। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स कैसे सॉल्व होगा, seven plus five i upon three minus two i, ऊपर और नीचे dear students three plus two i से हमें मल्टीप्लाई करना होगा। कॉन्जुगेट कौन है, कॉन्जुगेट वही है डियर स्टूडेंट्स जो A square minus B square की आइडेंटिटी अर्थात सर्वसम क्या बना दे। सॉल्व करिए आराम से, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में बहुत आते हैं, समझते चलिए। जब सॉल्व करोगे तो सात तरीका इक्कीस हो जाएगा बच्चों, सात दूना चौदह ना, ट्वेंटी फोर आई, फिर पांच तिहाइयां पंद्रह आई आएगा बच्चों, और प्लस पांच दूना दस आई का स्क्वायर आएगा। अब देखो नीचे क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, एक ब्रैकेट में कितना लिखा हुआ है ए माइनस बी, एक में A plus B, A square minus B square की सर्वसंख्या बन जाएगी। तो ए स्क्वायर मीन्स थ्री का square, B square means minus two i का बच्चों क्या हो गया होल स्क्वायर। आराम से सिंप्लीफाई करिए, इसको सॉल्व करोगे डियर स्टूडेंट्स ट्वेंटी वन ही आएगा।
यहाँ पे चौदह है और पंद्रह, कितना हो जाएगा twenty nine iota. I square की वैल्यू बच्चों आपको पता है माइनस वन होती है, नहीं पता है तो जान लीजिए कि कहीं पर भी आई स्क्वायर आएगी तो इसकी वैल्यू माइनस वन होती है और आई की value dear students root over minus one होती है। वैसे इस चैप्टर था कॉम्प्लेक्स नंबर चैप्टर को मैंने बहुत ही जबरदस्त तरीके से पढ़ाया है, एक एक छोटे छोटे लॉजिक को मैंने बहुत अच्छे से समझाया है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा, अगर आप देखना चाहते हैं तो इसी लिंक के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप देख सकेंगे, ठीक है। तो आई स्क्वायर वैल्यू बच्चों कितनी होगी माइनस वन, तो यहाँ माइनस टेन हो जाएगा। ऐसे थ्री का स्क्वायर बच्चों नाइन होगा, टू का square four, I square value minus one, तो प्लस में बच्चों यहाँ कितना आ जाएगा फोर आ जाएगा, ठीक है। अब जब इसको आप सिंप्लीफाई करिएगा तो 21 में से 10 घटाओगे बच्चों तो 11 आएगा, 11, और प्लस कितना हो जाएगा 29 आयोटा अपान में 9 और 4 बच्चों कितना हो गया 13। अब इसको कैसे लिखेंगे ध्यान दो, अलग अलग 11 बाई डियर स्टूडेंट्स 13 हो जाएगा और प्लस में डियर स्टूडेंट्स आपका हो जाएगा 29 बाई 13 आयोटा। अब आप देख सकते हो कि ये हमारा a प्लस आई बी के फॉर्म में डियर स्टूडेंट्स क्या हो चुका है, कन्वर्ट हो चुका है, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस तरह का कोई भी क्वेश्चन मान लीजिए आपके एग्जाम में आएगा और आप लोगों को सॉल्व करना होगा, तो कैसे सॉल्व करेंगे, आई होप डियर स्टूडेंट्स आप लोगों को समझ में पूरी तरीके से आ चुका होगा, ठीक है, समझ आ रहा है आप लोगों को। थ्री का स्क्वायर देखो इस बुक में मैं देख रहा था, इस क्वेश्चन को इसने गलत लगा दिया है, ठीक है, यहाँ पर रॉन्ग कर दिया है, बट आप लोग समझते रहिएगा डियर स्टूडेंट्स कि कैसे इसको सॉल्व किया जाएगा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। फटाफट से इस क्वेश्चन को नोट करिए। चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो आपके एग्जाम में पूछा जाए। डियर स्टूडेंट्स सभी सभी क्वेश्चन जो हम इस लेक्चर में आपको प्रोवाइड कराते हैं, जिस लेक्चर का नाम दंगल रिवीजन सीरीज है, सभी के सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए सभी के सभी क्वेश्चन को आप सॉल्व करिए और मैंने बोला उसको रिवाइज भी करिए। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये भी एकदम सेम टू सेम उसी लॉजिक का है डियर स्टूडेंट्स। कह रहा है one upon three plus four iota का ए प्लस आई बी, ठीक है डियर स्टूडेंट्स, रूप में रूप में रूपांतरण कीजिए। ध्यान दो डियर स्टूडेंट्स, रूप में की क्या कीजिए, रूपांतरण कीजिए। इसको इस रूप में बच्चों आपको क्या करना है, रूपांतरित करना है। ये डियर स्टूडेंट्स यूपीबीटीई की तरफ से 2008 में पूछा जा चुका है। सो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट, 2008 और 2010 दो बार बच्चों को पूछा जा चुका है। सो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। जानते हो, अगर आप किसी भी एग्जाम में अच्छे मार्क्स पाना चाहते हो, किसी भी परीक्षा में सफल होना चाहते हो, तो हमेशा इस चीज़ पर ध्यान रखिए कि उस परीक्षा में किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। अगर उस तरह के क्वेश्चंस पे आप फोकस करते हैं, उस तरह के क्वेश्चंस को आप सॉल्व करते हैं, तो 100% आपको सफलता मिलेगी। इसीलिए मैं केवल और केवल उन्हीं क्वेश्चन को सेलेक्ट करके आपको बता रहा हूं जो कभी न कभी एग्जाम में पूछे गए हैं। देखो डियर स्टूडेंट, सेम लॉजिक ये होगा, मेरे साथ इसको आप लोग सॉल्व करिएगा। क्या है क्वेश्चन, इसका जब सोल्यूशन करेंगे बच्चों तो कैसे करेंगे थोड़ा देखिएगा। हमारे पास जो कॉम्प्लेक्स नंबर दिया डियर स्टूडेंट्स वो लिखा है one upon three plus four iota, ठीक है। और हमें क्या करना है, इसे ए प्लस आई बी के फॉर्म में कन्वर्ट करना है। मैंने बोला कोई भी क्वेश्चन आएगा कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, one into three minus four i से ऊपर multiply upon three plus four i नीचे रहेगा बच्चों, और यहाँ किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, थ्री माइनस किससे, फोर आई से। समझ में आ रही है बातें? सॉल्व करेंगे। ऊपर बच्चों आएगा हमारा ये मल्टीप्लाई हुआ तो केवल थ्री माइनस फोर आई ही रहेगा, और नीचे बच्चों देखो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा माइनस फोर आई का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो क्या मिला आपको, ऊपर आया three minus four iota, upon में डियर स्टूडेंट थ्री का स्क्वायर नाइन होगा और प्लस इसका सिक्सटीन होगा, आई स्क्वायर वैल्यू माइनस होगा इसलिए प्लस हो जाएगा, तो आ कितना जाएगा three minus four i upon में डियर स्टूडेंट्स ट्वेंटी फाइव। समझ आ रही बातें? जब आप इसको अलग अलग कर लेंगे तो आपको आपका आंसर मिल जाएगा। क्या मिलेगा dear students, three upon twenty five minus four upon twenty five iota, and this is your answer. ये होगा सॉल्व करने का तरीका। दो क्वेश्चन एक ही टाइप का मैंने आपके साथ इसलिए डिस्कस कर दिया क्योंकि अगर इस तरह का कोई क्वेश्चन आपका आता है देन आप आराम से उसको सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। इरेज करते हैं इसको, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सभी के सभी क्वेश्चन को जरूर से जरूर बच्चों अच्छे से समझ लीजिएगा जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। आइए नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। एक क्वेश्चन इसी में और दिया है डियर स्टूडेंट्स, ये भी 2009 में पूछा जा चुका है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आप लोग इसको सॉल्व करिएगा। ये डियर स्टूडेंट्स हमारे पास फोर प्लस आयोटा है अपान फोर माइनस आयोटा है, इसको ही बच्चों ए प्लस आई बी के फॉर्म में कन्वर्ट करना है जो कि 2009 में पूछा जा चुका है। सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट करिएगा। आप चाहेंगे तो कमेंट सेक्शन में आकर के मुझे अपना आंसर भी बता सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। अगला टाइप के क्वेश्चन किस तरीके से हम लोगों से यहाँ पर पूछा जा सकता है, आइए उसको भी बच्चों हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लिखा है बच्चों यदि, ध्यान देना, यदि x plus four i y, ठीक है, is equal to I x plus y plus three, ठीक है, तो, तो बच्चों कह रहा है x तथा x तथा y का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। X तथा y का क्या करना है बच्चों, हमें मान ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करेंगे आइए समझते हैं। कहीं ना कहीं यहाँ पर हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर का जो लॉजिक है बच्चों उसको यूज करेंगे और देन हमको यहाँ पे रिजल्ट मिल जाएगा। ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आइए समझिएगा।
सोल्यूशन कैसे करेंगे डियर स्टूडेंट, देखिएगा सोल्यूशन। यहां पर आपका जो कॉम्प्लेक्स नंबर गिवन है x plus i four y लिख सकते हैं, ये इक्वल है बच्चों y प्लस थ्री और प्लस आई एक्स के। मैंने क्या किया, ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर था और ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर था, दोनों कॉम्प्लेक्स नंबर को मैंने a प्लस आई बी के फॉर्म में डियर स्टूडेंट्स क्या कर दिया है, कन्वर्ट कर दिया है। समझ आ रही है बातें? अब आपको याद होगा कि आपको सिखाया गया है कि अगर a प्लस ठीक है आई बी कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है और ये x plus y i y के इक्वल है तो a की वैल्यू x के इक्वल होती है और b की वैल्यू बच्चों किसके इक्वल होती है, y की इक्वल होती है। यही कंसेप्ट यहाँ पर हम लोग अप्लाई करेंगे तो इसके हमका रियल और इमेजिनरी पार्ट इक्वल हो जाएंगे। आप कहेंगे देन इससे हमें क्या मिलेगा कि x जो है बच्चों y प्लस थ्री के क्या है, इक्वल है। समझिएगा, इसको हम लोग इक्वेशन फर्स्ट ले लेंगे और यहाँ पे बच्चों x जो है हमारा, इसको देखो, ये जो x है, ये ये वाला जो x है बच्चों, ये किसके इक्वल है, देखो ये वाला x जो है वो फोर वाई के इक्वल है। इक्वेशन नंबर सेकंड हो गया। अब आप क्या करो, putting the value of x in equation first, putting the value of x in equation first, x का मान x का मान समीकरण एक में रख दीजिए। यहाँ ला के रखोगे बच्चों तो कितना आएगा, four y equal to y plus three, इधर ले आओगे four y minus y equal to three, तो dear students three y is equal to three हो जाएगा, means y is equal to कितना हो जाएगा वन। ठीक है, तो y की वैल्यू मिल गई। Y की वैल्यू को ला करके हम लोग पुट कर देते हैं इक्वेशन फर्स्ट में या सेकंड में। यहाँ लिख देंगे y का मान, y का मान समीकरण एक में क्या करने पर बच्चों, रखने पर, समीकरण एक में रखो, x is equal to one plus three means x is equal to कितना हो जाएगा फोर। फाइनली आपको जो आंसर मिलेगा dear students x is equal to four मिलेगा एंड y is equal to क्या मिलेगा, वन मिलेगा, और यही आपका आंसर भी आ रहा है। तो यहाँ पर जो कंसेप्ट यूज हुआ, यहाँ पर जो लॉजिक लगा वो भी आपको समझ आ गया होगा कि अगर हमारे पास दो कॉम्प्लेक्स नंबर गिवन है और वो आपस में इक्वल हैं तो उनके रियल पार्ट्स रियल के इक्वल होते हैं और इमेजिनरी पार्ट जो होता है डियर स्टूडेंट्स वो इमेजिनरी पार्ट के इक्वल होता है। इस लॉजिक का यूज करके भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसके बिहाफ पर एक क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करा दिया, तो रूल तो आपको समझ आ गया होगा। अगर इस तरह का बच्चों कोई भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, पूछा जाता है, तो उसको आप आराम से सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन के बारे में। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, उसको हम लोग भी आइए सॉल्व करते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ये टाइप हो गया, अगला क्वेश्चन देखिए डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे कह रहा है कि मॉड ऑफ जेड का मान ज्ञात कीजिए। किसका मान ज्ञात करना है dear students? Mod of z. कह रहे हैं मॉड ऑफ जेड का मान ज्ञात कीजिए, ध्यान देना, का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, इसका दो तरीका है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, दोनों बताऊंगा, ट्रिक भी बताऊंगा। जहां z जो है डियर स्टूडेंट्स उसकी वैल्यू यहां पर गिवन है वन माइनस टू आयोटा अपान में three plus four iota. Question बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान समझना। One minus two iota upon three plus four iota. इसका हमें बच्चों क्या करना है, मापांक निकालना है। देखिएगा इसके मापांक को निकालने का तरीका, फर्स्ट मेथड, फर्स्ट मेथड क्या होगा डियर स्टूडेंट, देखिए ध्यान से। फर्स्ट मेथड जो है इसमें z इक्वल टू आपको one minus two iota upon three plus iota दिया गया है। सबसे पहला काम, इसको a plus आई बी या x plus i b i y के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे करेंगे, वन माइनस टू आयोटा ऊपर मल्टीप्लाई होगा थ्री माइनस फोर आयोटा से और नीचे three plus four iota into multiply होगा थ्री प्लस, सॉरी यहाँ पे प्लस था ना तो माइनस फोर आयोटा से, और ये सिंप्लीफाई हो जाएगा। जब ये बच्चों z equal to x plus i y के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा तो मॉड ऑफ z को फाइंड करने का फार्मूला होता है under root x square plus y square. इस फार्मूले का यूज करते हुए आराम से आप इसके मापांक को, इसके मॉडुलस को फाइंड कर पाएंगे। लेकिन ये मेथड थोड़ा सा लेंदी होगा, इसलिए मैं आपको एक प्रॉपर्टी बता रहा हूं, उस प्रॉपर्टी का यूज करके इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जैसे बच्चों कहीं लिखा गया mod of z one upon z two, तो इसको हम लिख सकते हैं mod of z one upon mod of z two. इस लॉजिक का अगर हम यूज करते हैं तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसानी से सॉल्व हो जाएगा। आइए समझते हैं कैसे सॉल्व हो जाएगा, कैसे सॉल्व हो जाएगा। पहली चीज तो आप मापांक निकालने का सूत्र नहीं जानते हैं तो जान लीजिए। जैसे बच्चों z equal to x plus i y कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है तो मॉड ऑफ z जो होता है वो root over x square plus y square के बराबर होता है। ये हमारा मापांक निकालने का फार्मूला होता है। ये फार्मूला हम यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं। देखिए कैसे, आपके पास डियर स्टूडेंट्स जो z है वो कितना गिवन है, one minus two iota upon three plus four iota. ठीक है, हमें मॉड ऑफ z निकालना है, जिसका मतलब हो जाएगा mod of one minus two iota upon three plus four iota. और जो मैंने रूल सिखाया उसके अकॉर्डिंग वन माइनस टू आयोटा का ऊपर मॉड और थ्री प्लस फोर आयोटा का नीचे मॉड। क्या आप बोल देना since mod of z one upon z two जो है वो mod of z one upon mod of z two के बच्चों क्या होता है, इक्वल होता है। अब ऊपर वाले का मॉड अलग निकाल लो, अंडर रूट वन का स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर, रूल बताया अभी मैंने आपको, अपान में अंडर रूट थ्री का स्क्वायर और प्लस बच्चों फोर का स्क्वायर, दो दूना चार एक पाँच, यहाँ आ जाएगा कितना रूट फाइव अपान में तीन त्रिका नौ, चार चौक सोलह नौ पच्चीस, अंडर रूट पच्चीस माने रूट फाइव अपान बच्चों कितना आ जाएगा फाइव, और यही आपका जो हो जाएगा वो बच्चों क्या हो जाएगा आंसर। सिंप्लीफाई करके इसको वन बाई रूट फाइव भी हम लिख सकते हैं और ये आपका आंसर हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन जो हमने सॉल्व किया आपके साथ, ये क्वेश्चन किसके बिहाफ पे था, मापांक के बिहाफ पे था, मॉडुलस के बिहाफ पे था, और यह मॉडुलस का रूल भी आपको समझ आ गया होगा। इस क्वेश्चन को भी आप लोग नोट कर लीजिए। देन हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, अभी कई सारे क्वेश्चन हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। आई होप आप कॉपी और पेन लेकर के जरूर जरूर बैठे होंगे और सभी के सभी क्वेश्चन को हमारे साथ आप लोग बच्चों नोट कर रहे होंगे। ये अलजेब्रा सेकेंड है बच्चों और हमारे सिलेबस की यूनिट सेकेंड है जो हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। हम लोग यहाँ पर बात करते हैं बच्चों किस किस तरह के क्वेश्चंस हम लोगों से पूछे जा सकते हैं। जो भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वही सब हम लोग यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं। बच्चों एक वर्गमूल निकालने वाला क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा एग्जाम में आता है, तो आइए एक क्वेश्चन हम वर्गमूल निकालने वाला भी आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। बाकी जो भी क्वेश्चन है, बाकी सिंपलेस्ट क्वेश्चन है, उन सभी क्वेश्चन को आप लोग वेक्टर का क्वेश्चन में डिस्कस कर ही दिया है तो उसको सॉल्व कर लोगे। एक क्वेश्चन बच रहा है बच्चों वर्गमूल ज्ञात करने वाला। एक एग्जाम्पल इसमें है जो 2011 में और 1 में पूछा गया है। क्वेश्चन है बच्चों फाइव प्लस ट्वेल्व आयोटा का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। ध्यान देना, क्या ज्ञात कीजिए भाई, वर्गमूल ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन है बच्चों हमारा। कॉम्प्लेक्स नंबर का स्क्वायर रूट कैसे फाइंड करते हैं ये हम आपको सिखा चुके हैं, फिर भी इस क्वेश्चन को हम आपको सॉल्व करके दिखाएंगे कि इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे और इसका फाइव प्लस ट्वेल्व आयोटा का वर्गमूल कैसे हम लोग फाइंड करेंगे। थोड़ी सी प्रोसेस लंबी होगी इसलिए इसको मैं मिटाता हूं और सॉल्व करके दिखाता हूं कि किसका बच्चों निकालना है, ट्वेल्व प्लस फाइव आयोटा का वर्गमूल या फाइव प्लस ट्वेल्व आयोटा का, फाइव प्लस ट्वेल्व आयोटा का वर्गमूल कैसे निकालेंगे। इसका हमें क्या फाइंड करना है बच्चों, स्क्वायर रूट फाइंड करना है, माने वर्गमूल निकालना है, ठीक है। चलिए प्रोसेस करिए। कहते हैं माना, ध्यान देना बच्चों, माना फाइव प्लस ट्वेल्व आयोटा का वर्गमूल बराबर x प्लस आई वाई है। प्रोसेस को समझिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसलिए बच्चों ये जो आपका x प्लस आई वाई है इसको under root five plus twelve i के इक्वल हम लोग लिख सकते हैं, ऐसा करा जाता है। फिर हम लोग क्या करते हैं, दोनों पक्षों का बच्चों वर्ग करते हैं। ध्यान देना, दोनों पक्षों का क्या करने पर, वर्ग करने पर, ठीक है, दोनों पक्षों का बच्चों वर्ग करने पर, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, क्या हो जाएगा, x प्लस आई वाई का whole square equal to under root five plus twelve i का होल स्क्वायर। समझ आ रहा है? यहां करोगे बच्चों आएगा x square plus I square y square plus i और two x y is equal to five plus कितना हो जाएगा, ट्वेल्व आई। समझ आ रहा है? अब बच्चों आई स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन, तो यहाँ हो जाता है x square minus y square plus i two x y is equal to five plus twelve i, या ठीक है ट्वेल्व आई लिखो। अब डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर किया क्या जाता है, हमने इसका स्क्वायर रूट इसको माना है x प्लस आई वाई को, तो अगर हमें ध्यान दो x और y की वैल्यू मिल जाती है तो हमें पता चल जाता है कि इसका स्क्वायर रूट कौन है। तो फाइनली हमें करना क्या है कि x और y की वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ पर बच्चों लिखा जाता है वास्तविक एवं काल्पनिक भागों की तुलना करने पर। यहाँ पर जो वास्तविक एवं काल्पनिक भाग है, ठीक है, वास्तविक एवं काल्पनिक भागों की क्या करेंगे बच्चों, तुलना करेंगे। जब तुलना करेंगे तो मिलेगा x square minus y square equal to five, जो कि इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो जाएगा। और बच्चों टू एक्स वाई जो होगा वो ट्वेल्व मिलेगा, जो कि हमारा इक्वेशन नंबर कितना हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। अब अगर आपको याद हो तो इसको सॉल्व करने का मैंने एक सर्वसंख्या बताया था आप लोगों को कि चूंकि x square plus y square का जो होल स्क्वायर होता है वो इक्वल होता है एक्स स्क्वायर माइनस वाई का होल स्क्वायर, और फिर मैंने आपको बताया था बच्चों ये इक्वल होता है four x square y square के, याद है आपको। तो यहां से बच्चों क्या हो जाएगा, x square plus y square का होल स्क्वायर, इसकी वैल्यू हमें दी गई है फाइव, तो हो जाएगा फाइव का स्क्वायर, और इसकी वैल्यू बच्चों ट्वेल्व का स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि ये four x square y square है और टू एक्स वाई है, ठीक है। जब सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा बच्चों x square plus y square का whole square is equal to five का स्क्वायर कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और प्लस इसका हो जाएगा वन फोर्टी फोर। तो x square plus y square is equal to under root बच्चों वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन आएगा, तो x square plus y square जो है इसकी वैल्यू थर्टीन हो जाएगी और इसको डियर स्टूडेंट्स हम इक्वेशन नंबर थर्ड लेट कर लेंगे। देखिए हमारा एम क्या है, हमारा लक्ष्य क्या है, वो आपको समझ आ रहा होगा। बच्चों हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हैं, इन इक्वेशंस को सॉल्व करके x और y की वैल्यू को फाइंड करना है हम लोगों को। तो देखो इसीलिए हमारा इक्वेशन थर्ड बना जिसकी वैल्यू थर्टीन आई है बच्चों। तो हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन फर्स्ट को और थर्ड को ऐड करेंगे। देखो समीकरण एक तथा समीकरण तीन को जोड़ने पर, ठीक है, जोड़िए। जब जोड़ोगे बच्चों तो यहां आपको मिलेगा x square minus y square equal to five, यहां x square plus y square is equal to थर्टीन मिला है। ऐड करो बच्चों, ये टर्म कट जाएगा, two x square equal to eighteen मिलेगा, तो x square equal to nine मिलेगा, तो एक्स इक्वल टू बच्चों प्लस माइनस क्या मिल जाएगा, थ्री मिल जाएगा। समझ में आ रही बातें? अगेन पुनः पुनः हम क्या करेंगे, समीकरण जो तीन है ना उसमें से समीकरण एक को घटा लेंगे। समीकरण तीन क्या है sir, x square plus y square equal to thirteen है, और ये समीकरण एक क्या है हमारा dear students, x square minus y square equal to five है। माइनस यहाँ प्लस यहाँ माइनस, ये कैंसिल हो जाएगा तो आएगा two y square equal to तेरह में से आठ गया, आठ पाँच तेरह होता है। तो बच्चों two y square is equal to हमें एट मिला है, तो y square equal to four मिलेगा, तो वाई इक्वल टू बच्चों यहाँ पर प्लस माइनस टू आपको मिल जाएगा। ठीक है, इस तरीके से एक्स और वाई की वैल्यू हमें मिल जाती है। तो अतः लिख देंगे बच्चों, अतः किसका, फाइव प्लस ट्वेल्व आयोटा का वर्गमूल, का वर्गमूल बराबर होगा बच्चों plus minus x plus i y. तो प्लस माइनस सामने लगा के x की वैल्यू कितनी आई है डियर स्टूडेंट्स, x की वैल्यू थ्री आई है, तो यहाँ हो जाएगा थ्री और प्लस बच्चों टू आई, यही आंसर हो जाएगा। अलग अलग लिखना चाहो तो थ्री प्लस टू आई लिख दो, एंड बच्चों क्या लिख दो, minus three minus two i लिख दो, यही दो इसका आंसर आ जाएगा। हमने आपको सिखाया था कि समान चिन्ह वाला आंसर कब लिखा जाता है और विपरीत चिन्ह वाला, तो ये आंसर लिखा गया समान चिन्ह वाला। कैसे जानते हैं, अगर ये हमारा जो टू एक्स वाई वाला पद है डियर स्टूडेंट्स, अगर इसकी वैल्यू पॉजिटिव होती है तो समान चिन्ह वाला उत्तर होता है। समान माने यहाँ प्लस प्लस यहाँ माइनस माइनस, नहीं तो अगर इसका चिन्ह निगेटिव होता है तो यहाँ प्लस माइनस यहाँ माइनस प्लस आंसर हो जाता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने क्या किया डियर स्टूडेंट्स, इस दिए गए कॉम्प्लेक्स नंबर का स्क्वायर रूट बहुत ही आसानी से हम लोगों ने फाइंड कर लिया और आंसर आपके सामने है। तो डियर स्टूडेंट, जितने तरह के क्वेश्चन मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए, कितने तरह के ही क्वेश्चन आप लोगों से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं इस कॉम्प्लेक्स नंबर से, मैं उन सभी के सभी क्वेश्चन पे बिल्कुल टाइम नहीं वेस्ट कर रहा हूं जिनके एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस बहुत कम होते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, आप लोग सबसे पहले जितना क्वेश्चन मैं आपको समझा रहा हूं, ये सभी के सभी क्वेश्चन इस टाइप के क्वेश्चन आप लोग सॉल्व करें। अच्छा, एक बात और जान लीजिए डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज प्रोवाइड जरूर से जरूर कर रहा हूं, लेकिन मैंने कभी नहीं कहा कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। कई सारे बच्चे ये सोचते हैं कि सर ने जो बताया या किसी सीरीज में जो क्वेश्चन दे दिया गया है, अगर हम उन्हीं क्वेश्चंस को सीरीज में दिए गए क्वेश्चन को या जो क्वेश्चन सर ने बता दिया वही उतना क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो हम एग्जाम में फुल मार्क्स पा जाएंगे या हम एग्जाम में पास हो जाएंगे। इस सोच में आप बिल्कुल मत रहिए। मैं आपको अच्छे क्वेश्चन का कलेक्शन प्रोवाइड करा सकता हूं। प्रीवियस ईयर में बताए गए क्वेश्चन, मैं कभी भी अपने स्टूडेंट्स को धोखा नहीं देना चाहता हूं। मैं ये नहीं चाहता हूं कि आज चैनल पे अच्छे व्यूज़ के लिए या अपनी वाहवाही के लिए हम आपको कुछ ऐसी चीज़ बता दें जो आपके लिए हार्मफुल हो जाए। नहीं, मुझे आपके साथ लॉन्ग टाइम तक जुड़ना है, हम आपके एक अच्छे टीचर के रूप में रहना चाहते हैं। इसलिए बस मैं यही कहना चाहूँगा कि यहाँ पर मैं जितनी ज़्यादा हेल्प हो सकती है मेरी तरफ से, उतनी ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपकी हेल्प करने के लिए पूरी तरीके से तत्पर हूँ। हर तरह का क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ, उसके बावजूद भी आपको सेल्फ स्टडी करते रहना चाहिए। किसी भी के ऊपर भी बेटा आंख मूंद के भरोसा करने की ज़रूरत आपको नहीं है। आप लोग कंसेप्ट को समझो, क्वेश्चन को सॉल्व करो, अनसॉल्व उठाओ, previous year question paper solve करो, तभी आपके अंदर मजबूती आएगी, तभी आप मजबूत बन पाएंगे। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, चलिए और भी क्वेश्चन हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। और जितने भी क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं, मुझे पूरा भरोसा है बच्चों कि आप लोग इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। कोई खास क्वेश्चन नहीं है। बाकी वेक्टर अलजेब्रा वाला जो क्वेश्चन था वो मैंने सॉल्व भी करा दिया है। एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपको दे देता हूं जो आप लोग मुझे सॉल्व करके दिखा दीजिएगा, तो मुझे भी भरोसा हो जाएगा कि हमारे डियर स्टूडेंट्स जो हैं, ठीक है, वो सॉल्व कर रहे हैं क्वेश्चन को। Z is equal to three plus four i dear students लिखा हुआ है, इसका आपको क्या करना है, वर्गमूल ज्ञात करना है। यह एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, कौन, z equal to three plus four i का वर्गमूल ज्ञात करना है। एक और लिख लीजिएगा, z equal to four minus three i, इसका भी बच्चों आपको क्या ज्ञात करना है, वर्गमूल। देखो वर्गमूल ज्ञात करने वाला एक क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, और इसका रूल अगर अभी जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताया उसकी हेल्प से कम समझ में आया है, तो लेक्चर एकदम जबरदस्त तरीके से मैंने इस पे बनाया है, प्रोवाइड कराया है कॉम्प्लेक्स नंबर का, वहां जाकर के आप लोग इसको और अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, इन दोनों क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करिए, सॉल्व करके आपका आंसर कितना आ रहा है मुझे कमेंट सेक्शन में आकर के बताना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे हमें लगे कि हम जो भी कह रहे हैं आप लोग उसको कर रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर के साथ आप आज के इस लेक्चर के साथ आपकी यूनिट सेकेंड का जो हमारा रिवीजन चल रहा है वो कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट लेक्चर के साथ हम आपकी त्रिकोणमिति अर्थात ट्रिग्नोमेट्री का रिवीजन कराएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व कराने का आपको प्रयास करेंगे। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। तब तक के लिए शानदार रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते जरूर रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। All the best.